वेल्कम टू माई चेलंग राधे पुटीक मैं हूँ मीनु वर्मा और आज मैं आपको बताऊंगी मांक्स बनाने का बहुत ही असान तरीका इसमें हमें करना क्या है, हमें कपड़ा लेना है, कपड़ा मैंने डबल सेड का लिया है, जैसे कि डबल कपड़ा ले लिया है मैंने ये, इस से हमें क्या होगा कि ये माक्स है जो हम दोलों तरब से पैन सकते हैं, अब मैं इसकी कटिंग और इसकी सिलाई बताती हूं आपको, म मैंने इन दोनों कपड़ों को बराबबर में काट लिया है. अब हमें इस तरह से इसको उल्ट देना है और अब इसको इस तरह से. अब हमें याँ पर एक पिन लगा देनी है ताकि कपड़ा हिलेना. अब हमें याँ पर एक इंच का निसान लगाना है और याँ पर भी एक इंच का निसान लगाना है और इसको इस तरह से इस निसान में मिला देना है अब और याँ से इसको राउंड सेप दे देना है और अब इसकी cutting कर देनी है ये देखिए मैंने इसकी cutting कर दिया अब इस आलफिन को बाहर निकाल लीजिए अब इनको fold करके यासी cutting कर देनी है अब हमें इसको मसीन पे सेलना है सबसे पहले याँ पर stitch कर दो और इसकी यासे stitch कर दो अब इसके भी stitching कर दो मैंने इन दोनों की सिलाई कर दी है अब इसके उपर के तरफ भी सिलाई कर दो सिलाई होने के बाद ये कुछ इस तरह से दीखेंगे इस फेवरिक का कपड़ा उपर की तरफ है इसका सीधा पासा ये है और इसका ये है ये इन दोनों को इनके आमने सामने करके इस तरह से हमें रख देना है अब हमें इसका लाश्टिक है वो देखना है हमें साथ इंच लाश्टिक लेना है और इसको इस तरह डबल करके काट लेना है अब इसको अलग कर लीजिए अब हमें जितना इसको अंदर देना है वहांपे इसका निसान लगा लीजिए और इस माक्स के उपर सिलाई करने से पहले इसको इसके अंदर देकर इस तरह से पहले से इसको स्टिच कर लो अब इन दोनों के उपर की सिलाई कर दो अब थोड़ी थोड़ी आप इसकी कटिंग कर दो अब इसको धीरे धीरे सीधा कर लो इसको सीधा करने के बाद इसको इस तरह से रख कर इस पर अच्छी तरह प्रेस कर लो अब हमें ये लाश्टिक जांपे निसान लगाया हुआ है इसकी अंदर देना है और यहां पर भी सिलाई कर देनी है इस तरह से हमें इसको अंदर फोल्ड करके ये लाश्टिक अंदर डालकी और सिलाई कर देनी है और इसकी चारु तरप से इस तरह सिलाई कर देनी है यह देखिए गाइज मैंने इस तरह यहां पर इसका अलाश्टिक डाल दिया और यहां पर इस तरह डाल दिया यह देखिए कितना टू इन वन माक्स बन कर त्यार है हेलो गाइज आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी तो लाइक और सस्क्राइब जरूर कीजी कोमेंट भी कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिविकेसन आपको मिलता रही थेंक्यू